नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand कैबिनेट की बैठक खत्म, तीस प्रस्तावों पर लगी मुहर। Jharkhand मंत्रालय में मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की अध्यक्षता में चल रही कैबिनेट की बैठक खत्म हो गई है। Hemant कैबिनेट ने कुल तीस प्रस्तावों पर अपनी मुहर लगाई है। कैबिनेट की बैठक में मुख्यमंत्री के अलावा विभिन्न विभागों के मंत्री मौजूद रहे। शुक्रवार को हुई कैबिनेट की बैठक में पश्चिमी सिंहभूम में तीन नए थानों की स्थापना को लेकर सरकार ने स्वीकृति दी है। कैबिनेट से स्वीकृति मिलने के बाद जल्द ही सेरेंगदा, लोढ़ाई, गुदड़ी में नए थाने खुलेंगे। वहीं डिजिटल पंचायत योजना को सरकार ने स्वीकृति दी है। Ranchi में 27 अक्टूबर से ह्यूमेंस एशियन हॉकी चैंपियनशिप का आयोजन किया जाएगा। इसके लिए सरकार ने 13 करोड़ की राशि स्वीकृति की है। वहीं गुमला में सिसई पुलिस अंचल बनेगा। सरकार ने सरकारी पारा मेडिकल संस्थानों के छात्र छात्राओं को एक साल सरकारी अस्पतालों में सेवा देना अनिवार्य कर दिया है। ऐसा नहीं करने पर एक लाख रुपए के जुर्माना देना होगा। वहीं पुलिस संस्करण के तीन हेलीकॉप्टर के पायलट की राशि पाँच लाख से साढ़े पाँच लाख किया गया। Ranchi सिविल कोर्ट के 40 बिल्डिंग कोर्ट पुनरक्षित राशि 35 करोड़ रुपए स्वीकृति मिली है। Jharkhand के पाँच किसान विशेष अतिथि के रूप में स्वतंत्रता दिवस समारोह के साक्षी बनेंगे। इस वर्ष नई दिल्ली में लाल किले पर आयोजित होने वाले स्वतंत्रता दिवस समारोह में देश भर के 1800 विशेष अतिथि शामिल होंगे। इसके लिए सभी को आमंत्रण भी भेज दिया गया है। इसमें वाइब्रेंट गांवों के सरपंच, शिक्षक, नर्स, किसान, मछुआरे, सेंट्रल विस्टा परियोजना, अमृत सरोवर, हर घर जल और अन्य जैसे प्रमुख कार्यक्रमों में काम करने वाले लोग शामिल हैं। वहीं कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय ने Jharkhand से पाँच किसान उत्पादक संगठनों के प्रतिनिधियों को उनके जीवन साथी के साथ 15 अगस्त को होने वाली ऐतिहासिक झंडोत्तोलन समारोह में आमंत्रित किया है। ये सभी नई दिल्ली में स्वतंत्रता दिवस समारोह के विशेष अतिथि होंगे। देश भर से किसान उत्पादक संगठनों के लगभग 511 प्रतिनिधियों में से Jharkhand के पाँच लोगों को नई दिल्ली में आमंत्रित किया गया है। शहीद सुशांत कुमार को सीएम ने दी श्रद्धांजलि, मुठभेड़ में हुए थे शहीद। Jharkhand के चाईबासा में पुलिस और नक्सलियों के बीच हुए मुठभेड़ में शहीद हुए सीआरपीएफ के हेड कांस्टेबल को Ranchi स्थित सीआरपीएफ कैंप में भावभीनी श्रद्धांजलि दी गई। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन, मुख्य सचिव, गृह सचिव, डीजीपी सहित तमाम पुलिस अधिकारियों ने नम आंखों से शहीद को श्रद्धांजलि अर्पित की है। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने Ranchi के सेक्टर दो धुरवा स्थित सीआरपीएफ कैंप परिसर पहुंचकर नक्सली हमले में शहीद हुए सीआरपीएफ के जवान कांस्टेबल सुशांत कुमार खुटिया के पार्थिव शरीर पर पुष्प चक्र अर्पित कर श्रद्धांजलि दी। मौके पर मुख्यमंत्री ने ईश्वर से शहीद जवान की आत्मा को शांति और शोकाकुल परिजनों को दुख की इस घड़ी को सहन करने की शक्ति देने की प्रार्थना की है।
17 अगस्त को नामांकन दाखिल करेगी मंत्री बेबी देवी। जगरनाथ महतो के निधन से खाली हुई डुमरी विधानसभा सीट पर उपचुनाव के लिए 5 सितंबर को मतदान होना है, जिसके लिए नामांकन शुरू हो गया है। झामुमो उम्मीदवार के रूप में मंत्री बेबी देवी 17 अगस्त को अपना नामांकन पत्र दाखिल करेंगी। बेबी देवी के नामांकन के समय Jharkhand इंडिया की पूरी ताकत डुमरी में दिखे, इसकी भी तैयारी की जा रही है। खुद Cm Hemant सोरेन के साथ गठबंधन के सभी बड़े नेता नामांकन के दौरान मौजूद रहेंगे। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय प्रवक्ता मनोज पांडे ने कहा है कि डुमरी में कोई लड़ाई ही नहीं है, क्योंकि वह टाइगर जगन्नाथ महतो की कर्मभूमि है। झामुमो नेता ने कहा कि डुमरी में झामुमो प्रत्याशी की जीत में कोई किंतु परंतु नहीं है, क्योंकि जब आजसू और भारतीय जनता पार्टी ने मिलकर चुनाव लड़ा है तब भी झामुमो ने उन्हें हराया है। आदिवासी महोत्सव के इवेंट पर छः करोड़ किए गए खर्च। आदिवासी महोत्सव के इवेंट पर करीब छः करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। इवेंट मैनेजमेंट कंपनी से जब इस बाबत पूछा गया कि इतने पैसे कहाँ खर्च हुए तो उन्होंने नहीं बताया। इसके अलावा भी कई और वजहों से भी चर्चा में रहा है विश्व आदिवासी दिवस कार्यक्रम। बता दें, विश्व आदिवासी दिवस के मौके पर आयोजित दो दिवसीय आदिवासी महोत्सव ने खूब सुर्खियां बटोरी है। आदिवासी साहित्य, जीवन दर्शन, कला संस्कृति, खान पान, वेशभूषण से लोग रूबरू हुए। वहीं हजारों लोग इस आयोजन का गवाह बने हैं। पुराना जेल रोड स्थित भगवान बिरसा मुंडा मेमोरियल पार्क सह संग्रहालय में आयोजित कार्यक्रम की लोगों ने जमकर तारीफ की है। Jharkhand में जल्द शुरू होगा सीएम फेलोशिप प्रोग्राम। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने शुक्रवार 11 अगस्त 2023 को मरंग गोमके जयपाल सिंह मुंडा पारदेशी छात्रवृत्ति योजना के लिए चयनित 25 प्रतिभावान विद्यार्थियों को सम्मानित किया। इसके तहत राज्य सरकार की छात्रवृत्ति योजना के लिए अनुसूचित जनजाति के 10, अनुसूचित जाति के 5, पिछड़ा वर्ग के 7 और अल्पसंख्यक वर्ग के 3 विद्यार्थियों का अब विदेश में उच्च शिक्षा ग्रहण करने का सपना साकार होगा। इस मौके पर मुख्यमंत्री ने सीएम फेलोशिप प्रोग्राम शुरू करने की घोषणा की है। इस प्रोग्राम के तहत दुनिया के 100 विश्वविद्यालयों में Jharkhand के स्कॉलर्स को एमफिल और पीएचडी जैसे कोर्स के लिए वित्तीय सहायता सरकार द्वारा प्रदान की जाएगी। Jharkhand के लोगों को एक रुपये किलो मिलेंगी चने की दाल। Jharkhand सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। प्रदेश के लोगों को अब एक रुपये किलो की दर से चने की दाल मिलेगी। हेमंत सोरेन की कैबिनेट ने भी इस प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। शुक्रवार को Ranchi के धुरवा स्थित प्रोजेक्ट भवन में हुई कैबिनेट की बैठक में इस आशय का फैसला लिया गया। कैबिनेट ने सभी राशन कार्ड धारकों को एक रुपये प्रति किलो की दर से दाल देने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है।
इतना ही नहीं, पथ परिवहन निगम के जो कर्मचारी बिहार से Jharkhand आए थे, उन सभी को सरकारी कर्मियों के रूप Jharkhand में समायोजित करने के प्रस्ताव को भी मंजूरी दे दी है। Jharkhand कैबिनेट के बैठक में 30 प्रस्तावों को मंजूरी दी गई। कैबिनेट ने फैसला लिया है कि राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 एवं Jharkhand राज्य खाद्य सुरक्षा योजना के सभी लाभुक परिवार को प्रति परिवार एक किलोग्राम चना दाल प्रति माह एक रुपये किलो की दर से दिया जाएगा। Jharkhand में कमजोर पड़ रहा मानसून। राजधानी समेत Jharkhand के मानसून में आने वाले समय में सुधार के लक्षण दिखाई नहीं दे रहे। मौसम विभाग के मुताबिक आने वाले सप्ताह में मानसून कमजोर रह सकता है। 12 से 18 अगस्त तक संथाल परगना को छोड़कर राज्य के विभिन्न हिस्सों में सामान्य से कम बारिश होने का पूर्वानुमान है। इस दौरान केवल संताल परगना में एक दो जगह पर भारी बारिश होने या येलो अलर्ट जारी किया गया है, जबकि इसके अगले सप्ताह के दौरान 18 से 24 अगस्त के बीच मानसून के सामान्य होने की उम्मीद जताई जा रही है। इससे राज्य में खरीफ फसलों की शेष बची हुई खेती और भूजल स्रोतों पर विपरीत असर पड़ने की संभावना है। काम पर लौटे 108 एम्बुलेंस सेवा के कर्मचारी। राज्य भर में इमरजेंसी एम्बुलेंस सर्विस 108 के चालकों की हड़ताल समाप्त हो गई है। वहीं पुरानी कंपनी जिकित्जा हेल्थ केयर के अधीन कार्यरत सभी चालक नई कंपनी में कार्य करते रहेंगे। एम्बुलेंस संचालन की नई कंपनी एमरी ग्रीन की स्टेट इंचार्ज संयुक्ता ने बताया है कि जो भी चालक पहले से 108 एम्बुलेंस में कार्यरत है, यदि उनके खिलाफ कोई आपराधिक मामले नहीं है तो उन्हें कार्यरत रखा जाएगा। इधर तीन दिनों की हड़ताल के बाद 108 एम्बुलेंस की सेवा फिर से बहाल कर दी गई है। बता दें कि विगत चार माह के बकाये वेतन भुगतान की मांग को लेकर इमरजेंसी एम्बुलेंस सेवा 108 के चालक व तकनीशियन हड़ताल कर रहे थे। Jharkhand पाँच साल में सबसे शिक्षित राज्य हो सकता है राज्यपाल। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने शुक्रवार को दीपा टोली के आर्मी पब्लिक स्कूल व केंद्रीय विद्यालय का दौरा किया। उन्होंने केंद्रीय विद्यालय में विद्यार्थियों के प्रश्नों का उत्तर देते हुए कहा है कि राज्य में शिक्षा दर लगातार बढ़ ही रही है। अगले पाँच साल में Jharkhand देश का सबसे शिक्षित राज्य हो सकता है। कहा है कि देश का गौरवशाली इतिहास रहा है। राजा राजेंद्र चोल ने विदेशों में भी अपना विजयी पताका फहराया था। गवर्नर बोले, खेल के क्षेत्र में भी भारत लगातार प्रगति कर रहा है। विष्णु अग्रवाल से तीन दिन और पूछताछ करेगी ईडी। Jharkhand में जमीन घोटाले में गिरफ्तार विष्णु अग्रवाल से अभी अगले तीन दिनों तक ईडी पूछताछ करेगी। इस दरमियान प्रेम प्रकाश भी विष्णु अग्रवाल के सामने होगा। प्रेम प्रकाश भी पाँच दिनों तक ईडी की रिमांड पर है। ईडी दोनों को आमने सामने बैठाकर भी पूछताछ कर सकती है और दोनों के बयान का एक दूसरे से सत्यापन भी करा सकती है। विष्णु अग्रवाल से रिमांड पर पूछताछ के नौवें दिन ईडी ने विशेष अदालत में उसे प्रस्तुत किया और रिमांड अवधि बढ़ाने का आग्रह किया है। ईडी ने कोर्ट को बताया है कि जमीन घोटाले में पूछताछ के कुछ और भी बिंदु है जिस पर विष्णु अग्रवाल से पूछताछ करना आवश्यक है।
Jharkhand के चार पर्यटन स्थलों पर हो सकता है रोपवे का निर्माण। Jharkhand के चार पर्यटन स्थलों पर एरियर पैसेंजर रोपवे का निर्माण हो सकता है। इनमें जोन्हा, हुंडरू, दसम और कैलेश्वरी शामिल है। इन पर्यटन स्थलों पर रोपवे निर्माण के लिए फिजिबिलिटी के अध्ययन की जिम्मेदारी राइट्स लिमिटेड को दी गई है। इसे लेकर राज्य सरकार ने शुक्रवार को कंपनी के साथ करार किया। पर्यटन निदेशक अंजलि यादव तथा राइट्स लिमिटेड के वरीय महाप्रबंधक विजय कुमार और वरीय पदाधिकारी सत्येंद्र कुमार ने इन चार स्थानों पर एरियर पैसेंजर रोपवे निर्माण के व्यवहार्यता अध्ययन को लेकर समझौता पत्र पर हस्ताक्षर किया। इन चार स्थानों पर रोपवे की तकनीकी और पर्यावरणीय पहलुओं की सटीक मूल्यांकन हेतु इस परियोजना में व्यवहार्यता अध्ययन को सुनिश्चित किया जाएगा एवं इसके अध्ययन के बाद निर्माण कार्य हेतु निर्णय लिया जाएगा। झामुमो ने दी देश की बिजली गुल करने की चेतावनी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को ईडी के दोबारा समन पर सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा झामुमो ने चेतावनी दी है कि यह सब कुछ डराने के लिए किया जा रहा है, लेकिन हेमंत सोरेन डरने वाले में नहीं हैं। झामुमो कार्यालय में मीडिया से बातचीत में महासचिव सह प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य ने खुलकर चेतावनी दी है कि ऐसी कार्रवाई से बाज आए। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और उनके लाखों कार्यकर्ताओं को पता है कि महाजनों, सामंतों, सूदखोरों, शोषण व अत्याचार के खिलाफ किस प्रकार संघर्ष किया जाता है। अगर हम जरा भी नाराज हो गए तो देश की बत्ती गुल हो जाएगी। Jharkhand देश को सबसे ज़्यादा खनिज और राजस्व देता है। आदिवासी डरने वाले नहीं हैं। उन्होंने दावा किया है कि सबका पर्दाफाश करेंगे। चाईबासा में सुरक्षा बलों की बड़ी कार्रवाई, ग्यारह बंकर ध्वस्त। प्रतिबंधित नक्सली संगठन भाकपा के शीर्ष नेता मिसिर बेसरा, रमेश उर्फ अनल, अजय महतो, अनमोल, मोछू, चमन, कांडे, सागेन, अंगरिया, आश्विन अपने दस्ता सदस्यों के साथ Jharkhand के कोल्हान क्षेत्र में विध्वंसक गतिविधियों के लिए भ्रमणशील है। उक्त आसूचना के आलोक में इनके विरुद्ध कार्रवाई के लिए चाईबासा पुलिस, कोबरा दो सौ नौ बटालियन, दो सौ तीन बटालियन, Jharkhand जगुआर एवं सीआरपीएफ साठ बटालियन, एक सौ संतानवे बटालियन, एक सौ संतावन बटालियन, एक सौ चौहत्तर बटालियन, एक सौ चौंतीस बटालियन, एक सौ तिरानवे बटालियन, सात बटालियन, छब्बीस बटालियन की टीमों का एक संयुक्त अभियान दल गठित कर लगातार अभियान संचालित किया जा रहा है। Jharkhand के 40 लाख बच्चों को इसी महीने से मिलेगी पोशाक की राशि। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में नामांकित 40 लाख छात्र छात्राओं को वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए अगस्त महीने से ही पोशाक की राशि मिलेगी। बच्चों के बीच सितंबर तक राशि का वितरण भी कर दिया जाएगा। स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने जिलों को 210 करोड़ रुपए की राशि के साथ साथ गाइडलाइन जारी कर दी है।
पहली से पाँचवीं तक के बच्चों को दो जोड़ी पोशाक, एक फुल स्वेटर व एक जोड़ा जूता मोजा के लिए छः सौ रुपये दिए जाएंगे, जबकि छठी से आठवीं के बच्चों को सात सौ साठ रुपये दिए जाएंगे। बता दें, राशि बच्चों के बैंक खाते में डीबीटी के माध्यम से जाएगी। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद की राज्य परियोजना निदेशक किरण कुमारी पासी ने जिलों को निर्देश दिया है कि पोशाक की राशि बच्चों के बैंक खाते में डीबीटी के माध्यम से दी जानी है। अगर स्वयं सहायता समूह निर्धारित समय पर पोशाक तैयार कर ले तो उससे भी लिया जा सकता है। क्विट इंडिया बैनर पर सियासत गर्म। इंडिया के बैनर तले विपक्षियों की गोलबंदी से सियासत गर्म है। गैर भाजपा दलों को उम्मीद है कि यह गोलबंदी 2024 के लोकसभा चुनाव में जरूर रंग दिखाएगी। यही वजह है कि बेंगलुरु की बैठक में बीजेपी को फिर से सत्ता पर काबिज होने से रोकने के लिए बनी इंडिया पूरी ताकत के साथ चुनाव लड़ने की जहां तैयारी कर रही है, वहीं बीजेपी इसके काट में उतर आई है। बीजेपी विपक्षी दलों के खिलाफ क्विट इंडिया पोस्टर लगा रही है। इस पर राजनीति भी तेज हो गई है। बता दें कि पटना और बेंगलुरु के बाद इंडिया की बैठक मुंबई में 25 और 26 अगस्त को होने की संभावना है। गैर भाजपा दलों की पहली बैठक बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अगुवाई में 23 जून को हुई थी। 512 युवाओं को फर्जी तौर पर नक्सली बताकर सरेंडर कराने का मामला। Jharkhand हाईकोर्ट ने 512 आदिवासी युवाओं को नक्सली बताकर फर्जी तौर पर उनका सरेंडर कराने के मामले की जांच से जुड़ी जनहित याचिका पर शुक्रवार को सुनवाई की। चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्र की अध्यक्षता वाली खंडपीठ ने केंद्र और राज्य सरकार को स्टेट्स रिपोर्ट्स फाइल कराने का निर्देश दिया, जिस पर दोनों सरकारों की ओर से समय की मांग की गई। कोर्ट ने इसे स्वीकार किया है। वहीं यह जनहित याचिका Jharkhand council for democrat right की ओर से दाखिल की गई। इसमें कहा गया है कि Jharkhand के 512 युवाओं को फर्जी तौर पर नक्सली घोषित कर उनका सरेंडर कराया गया। इसके लिए उन्हें सीआरपीएफ में नौकरी दिलाने का लालच दिया गया था। इसके लिए वरिष्ठ ये पुलिस अधिकारियों ने राज्य सरकार के खजाने से करोड़ों रुपए खर्च करवाए। इसके पीछे उनका मकसद यह था कि उन्हें केंद्रीय गृह मंत्री के सामने अवार्ड मिल सके। सीएम फेलोशिप के तहत विदेश में मुफ्त कर सकेंगे पीएचडी। Cm Hemant सोरेन ने मरांग गोम के जयपाल सिंह मुंडा पारदेशीय छात्रवृत्ति योजना के तहत चुने गए विद्यार्थियों को शुभकामनाएं दी और सम्मानित किया। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि Jharkhand सरकार विदेशों के 100 विश्वविद्यालय में पीएचडी और एमफिल करने जैसी उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए फेलोशिप योजना ला रही है। बता दें, ज्योति वंदना लाकड़ा आज बेहद ही खुश है। Jharkhand सरकार के स्कॉलरशिप योजना के तहत उन जैसी गरीब विद्यार्थियों को उच्च शिक्षा पाने के लिए ब्रिटेन के विश्वविद्यालय भेजा जा रहा है। मरांग गोम के जयपाल सिंह मुंडा पारदेशीय छात्रवृत्ति योजना के तहत इस साल चयनित 25 विद्यार्थियों को मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने प्रशस्ति पत्र देकर शुभकामनाएं दी है।
नियुक्ति पत्र लेकर सेवा से गायब 29 डॉक्टरों के खिलाफ कार्रवाई की तैयारी। Jharkhand सरकार 29 नवनियुक्त सरकारी डॉक्टरों पर कठोर कार्रवाई करने जा रही है। इन डॉक्टरों पर आरोप है कि उन्हें 3 से 4 अप्रैल 2023 को नियुक्ति पत्र लेने के बाद भी अभी तक अपने अपने अस्पतालों में सेवा नहीं दी है। स्वास्थ्य विभाग ऐसे डॉक्टरों को 15 अगस्त तक योगदान के लिए एक और मौका देगी। उसके बाद भी जो डॉक्टर बिना वाजिब बताए योगदान नहीं देंगे, उनके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। Jharkhand के सरकारी अस्पतालों में डॉक्टरों की कमी को दूर करने के लिए स्वास्थ्य विभाग ने जेपीएससी चयनित एक सौ इकहत्तर चिकित्सकों को 3 अप्रैल को नियुक्ति पत्र सौंपा था। नियुक्ति पत्र के साथ ही सभी नवनियुक्त चिकित्सकों को अलग अलग अस्पतालों में योगदान देने के लिए कहा गया था। Women's Asian hockey championship trophy 2023 Ranchi में। महिला एशियन हॉकी चैंपियनशिप ट्रॉफी 2023 का आयोजन Jharkhand की राजधानी Ranchi में होगा। Jharkhand कैबिनेट की बैठक के बाद यह जानकारी दी गई। कैबिनेट सचिव ने प्रेस ब्रीफिंग में बताया है कि मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की अध्यक्षता में शुक्रवार को हुई बैठक में कुल 30 फैसले लिए गए। Women's Asian hockey championship trophy के आयोजन पर खर्च होने वाली राशि को कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है। अन्य महत्वपूर्ण फैसलों में पश्चिमी सिंहभूम जिले में नए थाने और गुमला जिले के सिसाई पुलिस अंचल के निर्माण को भी मंजूरी दी गई है। धन्यवाद।